सब्सक्राइब कर दो हमारा यूट्यूब चैनल GPAdvice और दबा दो इस बेल आइकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
तो हेलो सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है गाइस। बहुत सारे क्लास नाइन्थ एलेवेंथ के बच्चों के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन हैं और उसी में से एक क्वेश्चन बच्चे ने कमेंट किया था, तो उसी कमेंट पे मैं वीडियो बना रहा हूँ। बच्चे का क्वेश्चन ये था कि सर क्या नाइन्थ एलेवेंथ के अंदर कोई बच्चा फेल नहीं होता? देखो यार, मैं सभी बच्चों को एक बात बोलना चाहूँगा कि आप सभी बच्चों के मन में बहुत सारी कन्फ्यूजन है, इस वजह से आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो और ज़्यादा सोचने की वजह से ही आप ये क्वेश्चन पूछ रहे हो। इसलिए आपका जो सोचने का प्रोसेस है वो एक बार रोको और जो मैं बता रहा हूँ वो आप सुनो और समझो। देखो नाइन्थ इलेवेंथ ऐसी क्लास होती है जिसका रिजल्ट स्कूल बनाता है, सीबीएसई बोर्ड का इसमें कोई रोल नहीं होता। क्लास नाइन्थ इलेवेंथ का जो पूरा रिजल्ट होता है वो स्कूल बनाता है, स्कूल के टीचर्स बनाते हैं। और प्रैक्टिकली सोचो, आप अगर नाइन्थ में हो या फिर आप इलेवेंथ में हो तो आप पहले एट्थ में भी होगे, पहले आप टेंथ में भी होगे, उससे पहले आप नाइन्थ आपने भी दी होगी, उससे पहले आपने सेवन्थ भी दी होगी, तो मतलब आपने क्लासेस पार करके यहाँ तक पहुँचे हो, तो आपकी परफॉर्मेंस हर बार एक जैसी ही होगी। ऐसा तो नहीं कि आप पहले एट्थ तक तो बहुत इंटेलिजेंट थे, नाइन्थ में आके एकदम कमज़ोर हो गए, या फिर आपका एट्थ का पेपर तो बहुत अच्छा हुआ था, नाइन्थ का बहुत ख़राब हुआ था। अगर आप एट्थ में पास हुए तो नाइन्थ में भी पास हो गई। बस थोड़ा सा आपको ये बात जानना है कि नाइन्थ एंड इलेवेंथ क्योंकि बोर्ड क्लास से पहले वाली क्लास होती है, इसलिए टीचर्स आपको डराने के लिए हो सकता है कि आपको बोले कि बच्चे तू ढंग से नहीं पढ़ा, तू फेल हो सकता है बोर्ड एग्जाम के अंदर, या फिर आपको वार्निंग दे सकते हैं कि इस बार तो तेरे को पास कर दिया, अगली बार तू फेल हो जाएगा, या फिर आपको और ज़्यादा डराने के लिए आपका री एग्जाम कंडक्ट करवा सकती है। मतलब नाइन्थ क्लास में आपको कह देगी कि तू फेल हो गया, या फिर इलेवेंथ क्लास के अंदर आपको कह देगी कि तू फेल हो गया और अब नाइन्थ एंड इलेवेंथ आपको वापस देनी पड़ेगी। मतलब ऐसे बोल सकते हैं, आपको बोले कि अब तू नाइन्थ में फेल होगा, वापस नाइन्थ क्लास के पेपर दे सारे। या फिर ये कह सकते हैं कि आपका जिस सब्जेक्ट में आपकी परफॉर्मेंस ख़राब है उसका बोलेगी कि इस सब्जेक्ट का री एग्जाम दे। ये जितना भी सब कुछ करता है उसको वो आपको डराने के लिए करता है। इसका मतलब ये नहीं कि तो आप फेल हो जाओगे, इसका मतलब ये नहीं आपको साल रिपीट करना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि आप पढ़ाई पे अच्छे तरीके से फोकस करो जिससे आपका फ्यूचर ख़राब ना हो। और ये बातें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे, मैं देखो अब मैं जिस फेज़ से आप अभी चल रहे हो उस फेज़ से मैं निकला हुआ हूँ। मेरे को पता है बच्चों को जब टेंशन होती है, रातों की नींद ख़राब हो जाती है, वो एक कहते हैं ना इंजॉय से वो चीज़ नहीं कर पाते। इसलिए मैं आपकी सभी की प्रॉब्लम समझता हूँ, इसलिए मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। तो कुल मिला के इतना ही बोलूँगा कि स्कूल वाले हर एक नाइन्थ एंड इलेवंथ के बच्चों को पास कर देते हैं, लेकिन थोड़े स्कूल अच्छे होते हैं जो वार्निंग देके कर देते हैं, और कुछ स्कूल ऐसे होते हैं जो बहुत तंग करके करते हैं, लेकिन हर एक बच्चा पास हो जाता है। वीडियो इतनी ही थी, अपने हर एक दोस्त को शेयर कर दें जिन जिन बच्चों को टेंशन है। बाकी जल्द मुलाकात करेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक देखते रहो हमारे चैनल GPAdvice को।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए, मार दीजिए, क्यों कष्ट हो रहा है आपको? अगर अच्छी लगी मार दीजिए।